एप्पल्स, इसमें बहुत सारे विटामिन्स होते हैं। इसमें vitamin A and vitamin C और फाइबर होता है, जो कि डॉग के डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। तो इसे अपने डॉग को ज़रूर दे। बनानाज, बनानाज आपके डॉग के लिए बोन हेल्थ के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं, क्योंकि इसमें मैग्नीशियम होता है। गाजर, गाजर में लो कैलोरीज होती है और इसमें विटामिन्स, मिनरल्स और फाइबर्स होते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा स्नैक बन सकता है। तो इसे भी अपने डॉग को खिलाएं। एग्स, कुक्ड एग्स डॉग के लिए बहुत ही न्यूट्रिशियस होती है, क्योंकि इसमें विटामिन, मिनरल्स होते हैं और इसमें बहुत सारा प्रोटीन भी होता है। और हाँ, अपने डॉग को कुक्ड या फिर बॉयल एग्स ही दे। ब्लूबेरीज, ब्लूबेरीज ये भी आपके डॉग के लिए बहुत ही अच्छा स्नैक का काम कर सकता है, क्योंकि इसमें डिसीज फाइटनिंग एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, जिससे ये आपके डॉग को बीमारियों से लड़ने में मदद करेगा। पाइनएप्पल, फ्रेश पाइनएप्पल आपके डॉग के लिए बिल्कुल सेफ है, लेकिन इसे ज़्यादा ना खिलाएं। वाटरमेलन, ये आपके डॉग के लिए भी बहुत हेल्दी होता है। इसमें लो कैलोरीज होती है which is packed with nutrients और इसमें vitamin A and vitamin C भी होता है। कॉर्न, कॉर्न भी आपका डॉग खा सकता है, लेकिन आपको इसे कम से कम अमाउंट में देना है और इसकी कॉब इसे ना दे। ग्रीन पीस, ये भी बहुत अच्छे और टेस्टी लगने वाला फूड है आपके डॉग के लिए, लेकिन सिर्फ फ्रेश पीस या फिर फ्रोज़न पीस दे, ना कि जो कैन पीस होते हैं वो ना दे। राइस, ये भी आपके डॉग के लिए बहुत ही अच्छा फूड है, ये आपका डॉग कभी भी खा सकता है। पोटैटोज़, ये भी आपका डॉग खा सकता है, लेकिन इसे कच्चे पोटैटोज़ या फिर उनके छिलके ना दे, इसे कुक्ड या फिर बॉइल्ड ही दे। तो इस वीडियो में इतना ही, और, और जानने के लिए इस चैनल को फॉलो करें।